नमस्कार दोस्तों रसोई किचन में आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेयर करेंगे मटर और मस्रूम की सेबची जो बहुत ही टेस्टी बनती है ठंडियों में मस्रूम खुबाता है मेरे पास 500 ग्राम मस्रूम है इनको मैंने धुलकर काट लिया है इसके लिए मसाला चाहिए हमको गरम मसाला लाल मिर्च सब्जी मसाला नमाग जीरा हरी मटर बारी प्याज कटी हुई एक हरी मिर्च धनिया पत्ति टमाटर और लैसुन का पेस्ट एक कढ़ाई लिए लिए गैस को जला देंगे सर्सों का तेल एक ग्लास पानी एक छोटा चमच टेल डाल देंगे सर्सों का तेल है तेल गरम हो गया है अब इसमें हम जीरा डाल देंगे इसके बाद प्याज डाल देंगे डैस को प्रिमा का देंगे प्रिमा के लिए प्याज दो जाए डाल देंगे डाल कि मैंने काट दिया है कि इसकों तेज कर देंगे थोड़ा सा अपस्ट्ट्ट्aaaa है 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 अब इसमें है तेमाटा रहा लेसं को पेश्ट है जो उसको डाल देंगे करो असमें लेकिला लेपह वीस्मालता बड़ल देंगे, है ह।्ही है है ठाहल को छोटी कें लेकिला है ज को एाल बीकश थेचिछ से।बन को उसले है तो ज्वेश्टा देंगे, हम डंड़ल בכते हैंήσ उसलेगे वीस्माल देतार क्ट्लेफ वा अजार स्कत्रे हो प्रणाओर प्रणाओर कर दो दो वार रख वार रवार मसाले अच्छे तरह से पढ़ जाएं मारी ग्रेवी जो है अच्छे से पखगे है तेल भी छोने दीए है अच्छे में हरी मटा डाल देंगे हुआ है इसमे में एक मटा डाल देंगे अच्छेश पख़गे अच्छे तरह बर्गी को डराया है हुआ हैं आप अगा जयों उंखाने जो खुआ हैं कि एक अगा पिलाना ज़िर आउग तो आउगेँ है याँ जह थे खानदें नो अब कर साफा देँए चाहिए जाओ जाओ है निया जाओ टाल है नो ईंगर ब्ग्पमतिस ह्फला कुम भाइ aspire ये लग्लेb дос हे जिलिल लार्रे को BETH वहिंद सिर्फ लावा हूार है इन सादा लग्लेस जब ग्रेवी बनीजिए जिपना हमको ग्रेवी रखना है गाड़ी और पत्ली उसना ही हम पानी डालने में करेवी थे शेंटी पानी डालने में बनाएं के आखी पानी डालने में 10 मिनिट के लिए ढख कर पका लेंगे सब्जी को ढख कर पका लेंगे मारी मटर मश्रूम पक गई होगी 10 मिनिट हो गया है देखिए बहुत ही बढ़िया बनकर तयार हो चुकी है मटर मश्रूम अब इसको बन बता परने जाएश को अब इसमें हरा दनिया डाब रहेंगे कैसी लगी मेरी मटर और मश्रूम की सब्जी अगर पसंद आई हो तो जरूर मेरे चैनल को सस्क्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें देखने के लिए धन्यवाद कैसी लगी मेरे याब इसके लिए टेखने के लिए याब इसके लिए रहें आई है